आज ये निर्ण लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो पचीस प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी। इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गैडलेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेगी। संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जून को ही अंतरराश्टिय योग दिवस भी है। 21 जून सुमवार से देश के हर राज में अठारा वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी। वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरीद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी। यानि देश की किसी भी लाज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं। अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे। सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी। गरीब हो, निम्न मद्यमबर्ग हो, मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग। भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी। हाँ, जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते हैं, प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं, उनका भी ध्यान रखा गया है। देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतीशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं, ये व्यवस्ता जारी रहेगी। प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीबत के उप्रांत एक डोज पर अधिक्तम 150 रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे। इस्ती निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा। साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, प्राप्य आपदम न व्यथते कदाचित, उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात, विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते, बल्कि उद्यम करते हैं। परिश्रम करते हैं और परिश्थिती पर जीत हासिल करते हैं। कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात महनत करके ताई की हैं। आगे भी हमारा रास्ता, हमारे स्वरम और सहयोग से ही मजबुत होगा। हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे। हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रप्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं, अनेग विक्षित देशों से भी तेज हैं। हमने जो टेक्नलोजी प्लेटफॉर्म बनाया है, कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। अनेग देशों ने भारत के इस प्लेटफॉर्म को इस्तिमाल करने में रूची भी दिखाई हैं। हम सब देख रहे हैं कि वैक्षिन की एक एक डोज कितनी महत्वपून है। हर डोज से एक जिंदगी जुड़ी हुई है। केंद्र सरकार ने ये व्यवस्था भी बनाई हैं कि हर राच को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोज मिलने वाली है। मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाग और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है। वैक्सिन की उपलबदता के अनुसार, पूरे अनुसासन के साथ वैक्सिन लबती रहे, देश के हर नागरी तक हम पहुँच सके, ये हर सरकार, हर जनप्रतिनी दी, हर प्रसासन की सामुहिक जिम्मेदारी है। प्रिय देश वाक्षियों, टीका करण के अलावा, आज एक और बड़े फैसले में, उस फैसले से मैं आपको अवव्यत कराना चाहता ह। पिछले वर्ष, जब करोना के कारण, लोकडाउन लगाना पड़ा था, तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान, अन्य योजना के तहर, आठ महिने तक, 80 करोड से अधिक देश वासियों को, मुप्त राशन की ववस्ता हमारे देश ने की थी। इस वर्ष भी दूसरी वेव के कारण, मई और जून के लिए भी इस योजना का विस्तार किया गया था। आज सरकार ने फैसला दिया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना को अब दिपावली तक आगे बढ़ाये जाएगा। महामारी के इस समय में सरकार गरीब की हर जरुवत के साथ उसका साथ ही बनकर खड़ी है। यानि नवंबर तक असी करोड से अधिक देशवासियों को हर महिने पाए मात्रा में मुप्त अनाज उपलब्दक होगा। इस प्रयास का मकसद यही है कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को उसके परिवार को भूखा सोना न पड़े। साथियों, देश्ट में हो रहे इन प्रयासों के बीश कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर भ्रम और अफ्वाओं की जानकारी चिंता बढ़ाती है। यह चिंता भी मैं आपके सामने व्यक्त करना चाहता ह। जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ, तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो। कोशिज यह भी हुई कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का हौसला पस्थ पढ़ जाए और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आये। जब भारत की वैक्सिन आई तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया। वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती भाती के तरक प्रचारित किये गये। इन्हें भी देश देख रहा है। जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका पैदा कर रहे हैं, अफ़ाएं फेला रहे हैं, वो भोले भाले भाई बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं। ऐसी अफ़ाओं से सतर्क रहने की जरुवत है। मैं भी आप सबसे समाज के प्रभुद्ध लोगों से युवाओं से अनुरोध करता हूँ कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें। अभी कई जगों पर कोरोना कर्फू में धिल दी जा रही हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है। हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है। मुझे पूरा विश्वास है हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे। भारत कोरोना से जीतेगा। इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी देश्वासियों का बहुत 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 जाएं।